नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकिता पाल बेडिंगे शुरुबात करते हैं बिजेपी के सदेस्ता अभ्यान पर उत्राकंड कॉंग्रेस ने कटाक्ष किया है कॉंग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष मत्रव दच जोशी ने कहा कि कॉंग्रेस का कोई भी जमीनी कालिकरता बिजेपी में नहीं जा रहा है बिजेपी में केवल ब्रस लोग ही जा रहे हैं और लोंने ये भी कहा कि जिसके उपर भिस्तचार के आरोप हैं जिनके अन्य मामले हैं वो ही बिजेपी को जोईन कर रहे हैं प्रदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री हरक सिंग रावत की पुत्रवदू अनुकरती गुरसाई ने भी आपको बजाते चलें कि एक दिन पहले ही बिजेपी जोईन की थी अब हरक सिंग रावत के दुबारा बिजेपी में जाने के कयास भी लगाये जा रहे और इस बीच कॉंग्रेस के पुदेश उपाध्यक्ष मत्रुअ जजज जोशी का ये बयान सामने आया है आपको बजाते चलें कि बिजेपी में केवल भ्रस्ट लोग ही जाते हैं जिनके उपर कोई केस होता है ऐसा कहना है कि बिजेपी सिदिस्ता अभ्यान पर लगातार पुदेश उपाध्यक्ष मत्रुअ जजज जोशी का बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि बिजेपी में केवल भ्रस्ट लोग ही शामिल होते हैं जिनके उपर पहले से कोई केस होता है या फिर कोई मामला दर्श होता है उसके बाद में वो बिजेपी को जोईन करते हैं जिसके बाद सारे दाग धुल जाते हैं दरसल आपको वजाते चलें कि प्रदेश उपाध्यक्ष मत्रवा का बयान भी सामने आया है जिसमें उन्होंने बिजेपी जुआइन करने वालों पर कटाक्ष किया है आपने कोई हमारा कोई बूत का कारे करता दो गया गया नी जो मूल कॉंगरेस का कारे करता है वो तो नहीं गया हाँ जिसके उपर वर्साचार का आरो पर वो जा रहा है कॉंगरेस नेता ट्यूरी लोगसभाद छेटर के लिए बनाए गए हैं मदगर्णा इसतल का निरिक्षन करने पहुंचे जिसमें प्रदेश चीफ मीडिया कॉडिनेटर राजीव महरसी और साथी पूर्व महानगर अध्यक्ष डाल चंद शर्मा प्रदेश महामंत्री गोदावरी थापली सहित अन लोग भी उपस्तित रहे और आपको वजाते चले कि दिर्यादून के डियम सोनिका ने मदगर्णा से सम्मंधित जानकारी को भी शेयर किया है आपको वजाते चले कि मदगर्णा इसतल का निरिक्षन किया किया डियम सोनिका ने जानकारी भी शेयर की है कॉंगर्स नेता मदगर्णा इस्तल पर पहुँचे और साथ ही मदगर्णा को लेकर लगातार तयारियां जारी थी जिसको लेकर यहाँ पर मदगर्णा इस्तल पर पहुँचे डियम सोनिका ने जानकारी को शेहर किया है तो बढ़ते आगे लेंस्टाउन विधायक महन दिलीप रावत ने सोशल मीडिया पोस्ट पर कॉंगर्स पार्टी चुटकी लेते हुई नजर आ रहे दरसल लेंस्टाउन विधायक दिलीप रावत ने सोशल मीडिया में पोस्ट को जारी किया हूँ पर सियमों और साथ ही बिजेपे प्रदेश अद्धेश महंद भट को टैक करते हुए कहा कि राम तेरी गंगा मैली अब मैली हो गई है पापियों के पाप धोते धोते आपको बता देखी क्या आप नमामी गंगे योजना यहाँ पर भी शुरू की जाएगी या फिर नहीं इस बात पर कॉंग्रेस के प्रदेश महामंतरी नवीन जोशी ने चुटकी लेते हुए कहा कि हम दिली प्रावत की बात का समर्थन करते हैं साथ उन्होंने यह भी कहा कि जिन लोगों पर EDCBI इंकम टेक्स के आरोप लगे हैं वो बिजेपी की वाशिंग मशीन में शामिल हो रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी लगातार बिजेपी पर निशाना साधरे प्रदेश महामंतरी नवीन जोशी लगातार EDCBI के बाहने जम कर निशाना साधा गया उन्होंने कहा कि जो लोग भी कॉंग्रेस छोड़कर बिजेपी में शामिल हो रहे हैं कोई भी आरोप है या फिर भेस्ट है इसके बाद में बिजेपी में शामिल होने के बाद वहां की जो वाशिंग मशीन है उसमें धुलकर वो साफ हो जाएंगे EDCBI प्राइब उन पर मामले दर्ज नहीं करेगी जो विदायक हैं दिली ब्रावची उन्होंने जो बात कई उसकाम समस्थन करते हैं क्योंकि भारते जनता पार्टी जो वाशिंग मशीन है जिन पर दुनिया बर के आरोप लगे हैं EDCBI और दुनिया बर की इंटेलिजेंस जिन नेताओं के पीछे लगे हुई है वह आज भारते जनता पार्टी में समावे ज़िद हो गई हैं यह कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात कर रहे थे अब यह भारते जनता पार्टी कॉंग्रेस यूप्त BJP हो गई है तो उसमें इतने अपरादिक प्रवर् रूम में लोगों की सूच्राएं मिल रही थी कि उनके बस्ते काई नजर नहीं आए खुद इनके नेताओं ने कहा कि जो इनके पन्ना परमुख है वह फिल्ड में नहीं नजर आए वह सिरफ सेल्फी लेने तक सीमित हो गए जिस परकार से भारते जनता पार्टी के नेताओ कि यह बयान आ रहे हैं उससे इस परस है कि जनता का रूप किस ओर है कॉंगर्स के दिगर्ष नेता हरक सिंग रावत की पुत्रवधू अनुक्रती गुसाई बिजेवे में शामिल हो गई हैं इसी को लेकर कॉंगर्स की उपाध्यक्ष मसुराद जोशी ने कहा कि अनुक्रत की गुसाई पहली बार पार्टी में आई और पार्टी ने उन्हें विधान सभा का चुनाब जड़ाया और इसके बाद में उन्होंने विजेपी को घेरते हुए कहा कि एडी और सीब्याई गलत प्रियोग कर रहे हैं और कॉंग्रस पर पलटवार करते हुए कहा कि बायक विनो चमोली ने ये भी कहा कि एडी हो या सिब्याई उनका अपना कामचारी है अनुकृति का कॉंग्रस से जाना निश्चित रुप्चे गुर्भा की मोलबार पार्टी ने पहली बार पार्टी में आई पार्टी की सबसे भी नहीं की सब्सक्राइब पार्टी ने उनको विजाउन सबागा चुनाव लड़ा है और एक नेता की रुपने इस्ताबिक करने का काम किया आज अधर लोग इस तरह से एडी के डर से या सीवी आई के डर से या अपने गलत काम को परदा डालने के डर से परदा डालने के लिए सत्ता का उप्योग कर रहें तो निश्चित रुप से यह तोचने इबाद है और इसमें भारती जनता पार्टी के को भी सोचना पड़े पर अपने जाज कर रहे हैं उसका उनके जोइनिंग करने ने करने पर कोई फर्क में पढ़ने वाला है कर देखने को आ रहे हैं जिस पर उत्राखन वनविभाग लगातार काम कर रहे हैं और वहीं इस मामले को लेकर आपको वजाते चलें कि अपर प्रमुक वन संगनक्षक निशान वर्मा ने कहा कि अभी तक कुल 379 वन अगनी की मामले सामने आए हैं प्रदेश भर में देखने को मिले हैं और साथ उन्हों नहीं कहा कि वन अगनी से 440 सेक्टियर का वन छेत्र प्रभावित हुआ है अभी अपरेल में हम लोग उन्हें देखा है कि जो है फॉरिस्ट फायर के अलर्ट जो अभी तक जो हम लोग डेली फायर बुलिटिन जारी करते हैं तो संकलित रिपोर्ट के हसाब से अभी तक हमारे जो है टोटल 380 379 मामले हुए हैं और जिसमें की जो है टोटल 440 सेक्टियर का वन छेत्र जो है वो प्रभावित हुआ है वला जिसे मौसम विभाग ने एक वाल फिर से पूरे प्रदेश भर के लिए पूरवा नुमान जारी किया है और मौसम विभाग के मताबिक आने वाले एक से दो दिनों तक प्रदेश के अधिकान शिस्सों में बारिश देखने को मिल सकती है वहीं मैदानी लाकों में भी कहीं कहीं बारिश के साथ में मौसम समानी बना रहेगा साथ ही आपको वजाते चलें कि मौसम विभाग के निर्देशक विक्रम सिंग ने ये भी कहा कि 2324 अप्रेल को प्रदेश के पहड़ी जिलों जैसे की उतरकाशी, चमोली, पिथोरागर, रुद्ध प्रियाग, बागेश्वर आदी, छेत्रों में हलकी बारिश के संभाबना भ रहेगा और साथ ही अगामी कुर्टिनों तक मैदानी लाकों में तापमान बढ़ने का अंदेशा मौसम विभागने जिताया है, 27 अप्रेल से एक बार फिर से पस्चमी विच्छोप सक्री होने के भी असार नज़र आ रहे हैं देखिए इस समय आप देखी रहें कि बहुत एक्टिविटी नहीं है, आज और कल की अगर बात कलने हैं, आज आपकी बाहिस तारिक है, तो एक पस्ची विच्छोप है, फीवल है, तो उसका जो थोड़ा बहुत असर है, अंदर के हमारा डिस्टिक्स है, उतराखंड के उत कि अक्टिविटी जो है, आज और कल अगर में कहूं, तो आइसोलेटर टाइप जो है, वो मिले हो, तो बहुत जादा नहीं है कुछ, और चुटपूट आप कह सकते हैं, जो देरादून के हिल्स है, या टेरी की हिल्स है, उनमें थोड़े बहुत जो है, आइसोलेटर टाइ रिशिकेश में एम्स में आयुजित होने वाले दिक्षान समारू की सभी तयारियां पूरी कर ले गई हैं, 23 अप्रैल को आयुजित हो रहे, समारू की मुख्य अथिती महा महिम रास्टपती द्रोपती मुर्मू होंगी, जबकि सूबे के राजपाल सेवा निवरिती, उपादी पाने वाले चातर चात्राओं में इसे 10 टॉपर का चैन गोल्ड मेडल के लिए भी हुआ है, और इनमें से भी कुछ टॉपर एक से अधिक गोल्ड मेडल से नवाजे जाएंगे आपको बताते चले कि एम्स रिशिकेश में दिक्षान समारो का आयोजन किया गया, जहांपर सभी तयारियां पूरी भी कर ली गई हैं दरवसल आपको बताते चले कि 23 अप्रैल को यहांपर कारिक्रम होना है, जिसको लेकर लगातार तयारिया जारी हैं दरसल एम्स रिशिकेश में दिक्षान समारों को आयोजन किया ज़ारा जहां पर सभी कयारियां लगभग पूरी हो चुकी है और साथ ही 23 अप्रेल को यहां पर कारिक्रम का आयोजन होना है All India Institute of Medical Science रिशिकेश में आपको बताता चलें कि कारिक्रम का आयोजन किया ज़ाना है रास्टपती के कारिक्रम को लेकर पौरी पुलिस ने ट्राफिक प्लान को लागू कर दिया है एम्स के दिक्षान समारों में देश की महा महिम रास्टपती द्रोपती मुर्मू शामिल होने आ रही है और रास्टपती आपको राद चले के छेत्र के परमात निकेतन गंगा घाट पर मागंगा की भव्या आर्ती भी करेंगी रास्टपती के कारिक्रम को लेकर पॉर्डी पुलिस ने ट्राफिक प्लान भी लागू किया है ट्राफिक प्लान के तहत में 23 अप्लान को शाम चार से रात आट बज़े तक परमात निकेतन घाट आम नाकरिकों के लिए पतिबंधित रहेंगे कॉंग्रिस के पूर्व क्याबिनेट मंत्री हरक सिंग रावत ने कहा कि प्रदेश में सरकार की कत्वी और करणी में काफी अंतर है सासी आपको बताते चले उनने ये भी कहा कि अंकिता भंडारी हत्याकान को लेकर सरकार ने कई वादे किये थे लेकिन धरातल पर कोई भी काम अभी तक दिखाई नहीं दे रहा है आपको बताते चले कि हरक सिंग रावत का बयान सामने आया जहांपा बिजेपी पर उन्होंने जम कर निशाना साथा उन्होंने कहा कि धरातल पर कोई भी काम नजर नहीं आरा जो भी वादे किये गए हैं वो अभी तक पूरे नहीं हुए हैं साथी अंकिता भंडारी हत्याकान को लेकर भी कई सवाल बिजेपी पर किये हुए हैं उन्होंने कहा कि धरातल पर कोई भी काम नहीं किया गया आपको बताते चुलें कि हरक सिंग रावत का बयान सामने आया जहां पर अंकिता भंडारी हत्यकान को लेकर भी मसला उठाया है जितनी भी हमारे परदेश में जितनी भी बेटिया हैं उनके साथ किसी के साथ भी ऐसा कभी नहीं होना चाहिए मतलब और जो भी अंकिता भंडारी के दोसी हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए और सब उसके खिलाब जितने भी लोग है सब उसके खिलाब आवाज उठानी चाहिए अभी जैसे एक वो वाला law इन्हों ने चालू किया था जो एक्सिडेंट वाला law किया था तो अगर कुछ बेटियों के केस में भी ऐसा कुछ किया जाए कि इस प्रकार का जो कृतिया है कोई भी करने से पहले सो बार सोचे तो हमें लगता है कि फिर लोग डरेंगे कुछ ऐसा ठोस एक कानून बनना चाहिए कि कोई भी अगर इस प्रकार का कुछ भी कर रहा है तो उनके लिए इमिजेटली एक एक एक्शन लेना चाहिए क्योंकि ऐसे तो हम उनको बठा के खिलाते रहेंगे और निकल के आराम से अपनी नार्मल जिंदिगी में आ जाते हैं और लोग भूल जाते हैं क्योंकि आप सोचिए अगर आपके खुद के घर की बेटी के साथ ऐसा हो तो आप अंकीता भंडाई को नियाई मिलना चाहिए और मिलना चाहिए था और इसमें जो है उत्राखंड की समरान जंता को जो एककत्रत होना चाहिए था इसमें जो है कोई कॉंगरिस नहीं कोई भाजापा नहीं कोई यूकरडी ने कोई दल नहीं सबी दल को जो इसका समर्थन करना चाहिए था इस वज़े से करना चाहिए था आखिर ये पता तो पड़े कि जिनों ने ये कृतिक के जो है अंकीता भंडारी के साथ किया उन लोगों के बारे में पता तो चले वो लोग थे कौन और वो जो है किन कहा तक उनके तार जुड़े हुए थे किन लोगों से उनके तार बुड़े हुए थे रशिकेश में रिल्वे स्टेशन के निकर डिस्तित 531 SSTC ग्रीफ में कारीरत एक कर्मचारी के साथ में ऑनलाइन 50,000 की रकम ठगी गई है पेरित ग्राफ ही आपको बता दी चले कि कर्मचारियों ने देहद उन में सा पानूनी कारवाई करते हुए रकम वापस दुलाने की भी मांग की है शिकायत के अधार पर साइबर थाने में जीरो FIR दर्च करके मामली की जाँच रिशिकेश को तवाली पुलिस को भेज दी गई फिलाल पुलिस पूरे मामली की जाँच में जुटी हुई है आपको बदाते चलें कि SSTC ने ग्रीफ में कारियरत करमचारियों के साथ ठगी का मामला सामने आया जहांपर आपको बदाते चलें कि ऑनलाइन 50,000 रुपे की ठगी की गई है दरसल आपको बदाते चलें कि Siber Crime लगातार बढ़ता जा रहा है जिसको लेकर ग्रीफ में कारियरत करमचारियों के साथ में भी ठगी का मामला सामने आया है जहांपर आपको बदाते चलें कि ऑनलाइन 50,000 रुपे की ठगी की गई है पुरा मामला रिषिकेश का है जहांपर SSTC ग्रीफ में ठगी का मामला सामने आया है आपको बदाते चलें कि SSTC ग्रीफ में ठगी का मामला सामने आया है दरसल लगातार ओनलाइन ठगी का मामला सामने आता रहा है तो वहीं ताजा मामला रुशिकेश से है जहाँ पर ग्रीफ में कार्मचारी के साथ में भी ठगी की गई है जहाँ पर ओनलाइन माध्यम से 50,000 रुपे की ओनलाइन ठांजक्शन करके ठगी का मामला सामने आया जहाँ पर ग्रीफ में कार्यरत कर्मचारी के साथ ठगी की गई है फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच में जुटी हुई है पिथोरागर के पास में एक वहान आनियंत्रित होकर गही खाई में गिर गई है एसदुर घटना में चार लोगों की मौत हो गई जिला नियंत्रण कक्श पिथोरागर ने SDRF को इस घटना की सूशना दी सूशना मिलने के बाद SDRF टीम मौके पर पहुँची अस्थानि लोगों की मदद से 4 लोगों को निकाल कर अस्पताल भिजवाया गया जहांपर 4 लोगों के शबो को खाई से भी बाहार निकाल कर जिला पुलिस को भेज दिया गया है और साथ ही आपको अधर चले कि वहान बुलेरों में कुल 8 लोग सवार थे जो शादी समारों में समलित होने के बाद वापस अपने घर आ रहे थे और इससी बीच आनियंतित होकर वहान लगभग 200 मीटर गहरी खाई में जाकर गिरी है आपको वजाते चलें कि SDRF टीम ने मौखे पर पहुँचकर वहान आनियंतित होकर खाई में गिरी है आपको वजाते चलें कि पूरा मामला पर थोरा गड़का है जहां पर चार लोगों की मौथ भी हो गई है दरसल SDRF टीम भी मौखे पर पहुची और शवो को खबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भिजवा दिया गया है वहान आनियंतित हो गया जिसकी वज़े से आपको वजाते चले कि खाई में गिरने से चार लोगों की मौथ हो गई है SDRF टीम भी मौखे पर पहुची और इस पूरे मामले की अब चान बेन लगातार जारी है दरहसल पूरा मामला पर थोरा गड़ का बताया ज़ा रहा है जहां पर चार लोगों की मौथ का मामला सामने आया है दरहसल आपको बता दे की दुरखटना में चार लोगों की मौथ हो गई है जिनके शफ को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीज दिया किया है लोकतंत्र के इस महापरव पर जहां मदाता मदान को लेकर काफी उत्सहा देखने को मिल रहा तो वहीं दूसरी और एक हैरान करने वाला मामला भी सामने आया जनपत के गदरपुर विधान सभांतगत इस्तितर राच्की प्रात्मिक विद्याले अरजुनपुर के ग्रामिलों ने सरक निर्मार की मांग को लेकर मदान का बहिशकार किया है आपको बताते चलें कि 1218 मदाताओं में महच 28 लोगों द्वारा अपने मत का प्रियोग किया गया जो अपने आप में तमाम तरह के सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं आपको बताते चलें कि पूरा मामरा गदरपुर का है जहां पर ग्रामिलों में काफी आक्रोश देखने को मिला है आप तस्वीरे देख सकते हैं जो कि गदरपुर से हैं जहां पर ग्रामिलों ने मदान का बहिशकार किया है दरसल अपनी मांगों को लेकर लोगों ने वोट नहीं किया, 28 लोगों ने मत का प्रियोग नहीं किया है और इस दोरान आपको बताते चोलें कि ग्रामिडों में काफी जादा आक्रोश दिखने को मिला सब्सक्राइब नहीं कर सकते हैं, जो अपना कोई पर्सनल काम करना चाहते हैं, को बीसनस करना चाहते हैं, रोड की वज़े से वो लोग वो भी नहीं करता रहे हैं रही बाज जो गर्वती महिलाओं की बात कर रहे हैं, यहां से बरसाथ केट एम पे जसे किसी का डिलिवरी केस हो, तो नाओ के रस्ते रस्ता हैं यहां से, अगर ज़्यादा पानी आ जाता है, तो नाओ भी नहीं चलती है, नाओ वाला भी खड़ा कर देता है वहां पे हमारी जरूरत ओपर हमारी समस्याओं को कोई नहीं सुनेगा, अपनी समस्याओं को राज नेताओं तक उपर सक्ता तक पहुंचाने के लिए हमारे यहां पर वोटों का वहिस्तार किया गया है। गंगवार और साथ ही पूर्व क्याबिनेट मंतरी हरक सिंग रावत की पुत्रवधू अनुकरती गुसाई भी बिजेपी में शामिल हुई, कॉंग्रेस छोड़कार बिजेपी में शामिल होने वाले नेताओं ने कहा कि वो प्रधान मंतरी नरेंत्रमोदी और सीम पुशकर फिंधामी की विकास कारियों से काफी जादा प्रभावित हुए, जिसको लेकर उन्होंने बिजेपी में को जाइन किया है और अब वो बिजेपी में ही रहेंगे। शामिल हुए हैं, प्रधान मंतरी के कारियों से काफी जादा प्रभावित थे, जिसको लेकर उन्होंने कॉंग्रेस को छोड़कर विजेपी को जोइन किया है। आपको बताते चले कि प्रधान मंतरी नरेंथ मोदी के कारियों से काफी जादा प्रभावित थे, जिसको लेकर उन्होंने बिजेपी का दामन थाम लिया है। अब खतम नहीं हुए है। और सब लोग भारजनता पार्टी के अपना सहयोग देंगे। अनुकृती जी का कदीर मुझे प्रस्टाव प्राप्तव भारजनता पार्टी को मैंने जोइन किया है। आदणे नरे नमूदी जी के कामों से प्रभावित होक़ dönुषी इंगेख़ से एक सपना उन्होंने विखित उत्राखंड का देखा है। वोकल फर लोकल को जिस तरीके से वो पूरे उत्राखंड में पूरे देश के अनर प्रमोट कर रहे हैं। आत्म निर्बर उत्राखंड, आत्म निर्बर भारत बनाने की बात करते हैं, इस सभी चीज़े मुझे प्रभावित करती हैं, और मुझे उमीद है कि जिस तरीके से उन्हों ने कहा है कि आने वाला दशक उत्राखंड का दशक है, मैं उमीद करती हूँ कि उत्राखंड के उत्राकन बिजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महंद्रभट ने लोकसभा चुनाफ में मद्दान के लिए मद्दाताओं का अभार रुताया है और उन्हें कहा कि बिजेपी का मद्दाता अपने आप घरों से निकल कर वोटिंग ले निकला इसके साथ उन्हें कहा कि चुनाफ में वेपक्ष की कोई भी इस परदा नहीं थी इसलिए भी कम मद्दान हुआ है हलाकि बिजेपी अद्दाक्ष ने कम मद्दान के लिए चिंता जाहिर की और इसके लिए शुनाव आयों को ठोस नीती बनाने और मद्दान अनिवार करने का भी सुझाब दिया सझे जाहए हैब सबसे बड़ी बात किया है कि एख तो अब मैं खिचागर अब कीको में पलना पन रहा है सुकर बार का जिन चुना और ऑफाज्यों ने दिया है सचटoria संडे चुटी तो सबसे बड़ी बात क्या धिक तुक्रवार को मद्दान की मैंने का ना मद्दान कैसे लोगों के हिड़ते में आवश्यक बने यह सबसे विचार करने पूटी लगभाग 200 साधियां दोसों साधियों की ज्यानकारी मेरे पास है मोरत साधी का यह बहुत से कारण रहे हैं सबसे बड़ी बात क्या है यह कारण पूरे जहां प्रफार्ट प्रिसकल चुनाव हुआ है कि उत्राकंड ने पूरे देश के अंदर हुआ है जाए फट्ट की चुनाव थे इसे काड़ों की सभीचा जा निर्वाता आयोग करेगा वो हम भी कर रहे हैं उत्राकंड की पांचो लोग सभा सीटों पर पिछले दिनों चुनाव हुए और चुनावों से कम मद्दान के बाब जो प्रदेश में सत्तारूर बिजेपी अपनी जीत को लेकर अश्वस्त है बिजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मेंध भट ने पांचो लोग सभा सीटों को जीतने का दावा किया है इस पर कॉंग्रिस के प्रदेश प्रबक्तार शीशपाल सिंग बिस्ट ने भी तंच कस्ते हुए कहा कि ये बिजेपी का हैंकार है सचाइक नकारणी जीतने भी जिजेपी का इस प्रकार का रवया है क्योंकि प्रचंड बहुमत की सरकार राज में साथ सालों से है प्रवाइए जनता पार्टी का ओवर कॉंफिडेंस है सत्ता का एंकार है और सच्चाई को नकारने जैसा भाजपा का इस परकार का रवईया है क्योंकि परचंड बहुमत की सरकार राज्ये में साथ सालों से दस सालों से केंदर में है जाजित के कोई काम हुगे नहीं विरोज जो है अगनी बीर योजना का जो है हर घर में विरोध है तो निश्चेत तो पर जो है सत्ता विरोधी लहर जिसके चलते जो है मद्दान कम हुआ है और भाजपा तो चुनाओं से पहले बड़े-बड़े दावे कर रही थी कि प्रचेतर प्रतिसक मद्दान करवाएंगे पा जाओठाव जाओब तो चुनाओं से यसे आउच दो है आउचेतर तो परूचेतर चुनाओँ कि जाँदान का जाओँ लेगा करेंचेतर तो भाजब अचितर चुनाओड़े जाऊटल घूरी को प्रतिसके बाज़ादे जाओएंगे जाटोचेतर अमेंगे